नमो नमः। आज हम अपनी इस वीडियो में शारदा संस्कृतम भाग आठ का त्रयोदश पाठ, अर्थात तेरहवां पाठ, हॉकी-ऐन्द्रजालिक ध्यानचंद, हॉकी के जादूगर ध्यानचंद करेंगे। इसमें हम ध्यानचंद जी के बारे में पढ़ेंगे और उनकी जीवनी समझेंगे। ध्यानचंदस्य जन्म अगस्त मासस्य नवविंशति दिनाङ्के एकसहस्रनवशतं पञ्चतमे वर्षे इलाहाबाद नगरे एकस्मिन् क्षत्रिये परिवारे अभवत्। ध्यानचंद का जन्म अगस्त मास की उनतीस दिनांक को एक सहस्र नव शतम पंच उन्नीस सौ पाँच। एक सहस्र का मतलब होता है एक हजार, नव शतम नौ सौ, एक हजार नौ सौ पंच पाँच, अर्थात एक हजार नौ सौ पाँच या उन्नीस सौ पाँच में इलाहाबाद नगर में एक क्षत्रिय परिवार में हुआ। ध्यानचंद का जन्म अगस्त मास की उनतीस दिनांक को 1905 ईस्वी में इलाहाबाद नगर में एक क्षत्रिय परिवार में हुआ। तस्य मूल नाम ध्यान सिंह सिंह आसीत्। उनका मूल नाम ध्यान सिंह था। तस्य पिता सोमेश्वर दत्त सिंह अपि हॉकी क्रीडाया क्रीडकः आसीत्। उनके पिता सोमेश्वर दत्त सिंह भी हॉकी क्रीड़ा के क्रीडक आसीत्, खिलाड़ी थे। ध्यानचंद षष्ठी कक्षा पर्यन्तम एव अध्ययनं कृतवान्। ध्यानचंद ने छठी कक्षा तक ही अध्ययनं पढ़ाई कृतवान की। ध्यानचंद ने छठी कक्षा तक ही पढ़ाई की। पंचदश वर्षीय एव हॉकी क्रीड़ां प्रारब्धवान्। पंद्रह वर्ष की आयु में ही हॉकी का खेल प्रारंभ किया। स क्रीडायां कुशलतां प्राप्य 1922 तमे वर्षे भारतीय सेनायां सैनिक अभवत्। वह खेल में कुशलता प्राप्त करके 1922 ईस्वी में भारतीय सेना में सैनिक बन गए। अब कौन सी खेल में कुशलता प्राप्त करके? हॉकी के खेल में। स हॉकी क्रीडाया सर्वोत्तम क्रीडक आसीत्। वह हॉकी क्रीड़ा के सबसे उत्तम श्रेष्ठ खिलाड़ी थे। सर्वोत्तम सबसे अच्छे अथवा सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी थे। तस्मिन् तस्मिन् विलक्षणं क्रीड़ा कौशलम आसीत्। उनमें अनोखी क्रीड़ा की कुशलता थी।
अतएव स विश्वस्य श्रेष्ठ हॉकी क्रीडक अभवत्। इसलिए ही वह विश्व के सबसे अच्छे हॉकी के खिलाड़ी बन गए। स भारतीय हॉकी दले सेंटर फॉरवर्ड रूपेण क्रीडति स्म। वह भारतीय हॉकी की टीम में या भारतीय हॉकी के दल में सेंटर फॉरवर्ड के रूप में खेलते थे। 1928 तमे वर्षे भारतीय हॉकी दले ओलंपिक स्पर्धायां स्थानं गृहीत्वा शोभनं प्रदर्शनं कृतवान्। 1928 ईस्वी में भारतीय हॉकी दल में ओलंपिक स्पर्धा में स्थान पाकर सुंदर प्रदर्शन किया तथा भारतदेशं हॉकी क्रीडायां विश्व विजयी कृतवान् और भारत देश को हॉकी क्रीड़ा में या हॉकी के खेल में विश्व विजयी बना दिया। 1928 ईस्वी में भारतीय हॉकी दल में ओलंपिक स्पर्धा में स्थान पाकर सुंदर प्रदर्शन किया और भारत देश को हॉकी क्रीड़ा में विश्व विजयी बना दिया। तदनंतरं स हॉकी क्रीडाया ऐन्द्रजालिक इति नाम्ना प्रसिद्ध अभवत्। इसके बाद वह हॉकी क्रीड़ा के जादूगर इस नाम से प्रसिद्ध हुए। 1956 तमे वर्षे भारत सर्वकारेण पद्मभूषणेन सम्मानित अभवत्। 1956 ईस्वी में भारत सरकार के द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित हुए। पहले हम इसी के ही पद परिचय कर लेते हैं, उसके बाद हम आगे करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसमें अव्यय कौन-कौन से आए हैं। जैसा कि आपको पता ही है, अव्यय क्या होते हैं? जिनका व्यय नहीं होता, अर्थात जो लिंग विभक्ति वचन के अनुसार बदलते नहीं हैं। तो देखिए इसमें कौन-कौन से आए हैं, जैसे अपि, एव, अतएव, तथा, तदंतरम, इति आदि आदि। बाकी आप अपने आप ढूंढ लेंगे। इसके बाद हम देखते हैं इसमें प्रत्यय कौन-कौन से आए हैं। देखिए इसमें प्रत्यय है कृतवान। यहाँ पर एक शब्द आया है कृतवान। कौन सा प्रत्यय इसमें? क्री तो धातु है, क्री में प्रत्यय लगा हुआ है क्तवतु प्रत्यय। और देखते हैं प्रारब्धवान, प्र उपसर्ग है, आ उपसर्ग है, रब धातु है और प्रत्यय यही क्तवतु है। देखिए इसमें भी वान लगा हुआ है तो क्तवतु प्रत्यय है, यही प्रत्यय आएगा। उसके बाद फिर से कृतवान आ गया, ये यही का यही हो जाएगा। क्री को क्तवतु प्रत्यय लगा हुआ है। और देखिए गृहीत्वा, ग्रह धातु को कत्वा प्रत्यय लगा है। कर प्रयोग, कर के लिए प्रयोग किया जाता है ना कत्वा प्रत्यय, तो ग्रह को कत्वा प्रत्यय लगा, बना गृहीत्वा। इस तरह से ये प्रत्यय आए हैं। अब इसमें कुछ विशेषण विशेष्य भी हैं। अब वो विशेषण विशेष्य क्या हैं वो देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ आया एकस्मिन क्षत्रिय परिवारे। देखो दोनों में विभक्ति और वचन एक जैसा ही है और एक क्षत्रिय परिवार में, अर्थात विशेष्य है क्षत्रिय परिवारे और एकस्मिन उसका विशेषण है। ध्यान रखिए विशेषण और विशेष्य में विभक्ति वचन समान होगा। और देख लेते हैं, श्रेष्ठ हॉकी क्रीड़क, श्रेष्ठ इसमें क्या है? विशेषण, और हॉकी क्रीड़क विशेष्य है। शोभनम प्रदर्शनम, शोभनम है विशेषण, प्रदर्शनम है विशेष्य, अच्छा प्रदर्शन। तो यहाँ पर द्वितीय एक वचन है दोनों में, परंतु शोभनम विशेषण है। इसमें कुछ और भी देखते हैं, कुछ जो धातु और शब्द रूप के भी शब्द दिए गए हैं, एक दो बता देती हूँ ताकि आपको कठिनाई का सामना ना करना पड़े। जैसे इलाहाबाद नगरे, अब इलाहाबाद नगरे में क्या है? सप्तमी विभक्ति है, सप्तमी विभक्ति एक वचन। और देखते हैं इसी तरह से हॉकी क्रीड़ाया, जैसे लताया, ऐसे ही इसमें क्या होगा? षष्ठी एक वचन। हालांकि पंचमी भी क्रीड़ाया ही होती है, परंतु ये हॉकी क्रीड़ा के यहां पर षष्ठी है, इसलिए हम षष्ठी एक वचन कहेंगे। अब जैसे सर्वोत्तम क्रीड़क, ये भी क्या है? विशेषण विशेष्य, और ये सर्वोत्तम क्या होगा? विशेषण होगा। अब भारतीय हॉकी दले, सप्तमी एक वचन, जैसे रामे या फले, तो क्या होता है? सप्तमी एक वचन होता है। भारत सर्वकारेण, तृतीया एक वचन, जैसे कि रामेण। पद्मभूषणेन, तृतीया एक वचन।
अब हम चलते हैं आगे। अब देखिए, यहाँ हमने ये देख लिया था कि भारतीय सरकार के द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित हुए। अब हम आगे चलते हैं। पंचदश अगस्त 1936 तमे वर्षे ओलंपिक क्रीडायां भारतदेश जर्मन देशम आठ एक अंतरेण पराजितवान्। 15 अगस्त 1936 ईस्वी में ओलंपिक क्रीड़ा में भारत देश ने जर्मनी देश को आठ एक के अंतर से हराया। तदा जर्मन शासक हिटलर ध्यानचंदस्य क्रीड़ां दृष्ट्वा कथयति। तब जर्मनी के शासक हिटलर ने ध्यानचंद की खेल को देखकर कहते हैं। तब जर्मन शासक हिटलर ध्यानचंद के खेल को देखकर कहते हैं, भवान जर्मन सेनायाम उच्च पदे प्रतिष्ठु प्रतिष्ठित भवतु इति मम इच्छा। आप जर्मनी की सेना में उच्च पद पर आसीन हो, ऐसी मेरी इच्छा है। देशभक्त ध्यानचंद तम प्रति वदति। देशभक्त ध्यानचंद उसको बोलते हैं, मम भारत देश एव मम कृते सर्वोपरि अस्ति। मेरा भारत देश ही मेरे लिए सबसे ऊपर है। अतः अहम भारत देशे एव निवसामि, इसलिए मैं भारत देश में ही रहता हूँ। एवंच भारतस्य कृते एव क्रीडिष्यामि, और इस प्रकार भारत के लिए ही खेलूंगा। ध्यानचंद महोदयस्य स्मृतौ भारतदेशे प्रतिवर्षं ध्यानचंद ट्रॉफी स्पर्धा आयोजिता भवति। ध्यानचंद महोदय की स्मृति में भारत देश में प्रतिवर्ष हर वर्ष ध्यानचंद ट्रॉफी स्पर्धा आयोजित होती है। तत्र देश विदेशस्य प्रसिद्धा हॉकी क्रीडका क्रीडन्ति। वहाँ देश विदेश के प्रसिद्ध हॉकी के खिलाड़ी खेलते हैं। तस्य जन्मदिनम, उनका जन्मदिन राष्ट्रीय खेल दिवस, राष्ट्रीय खेल दिवस इति नामना, इस नाम से प्रतिवर्षं सर्वे आचरन्ति, हर वर्ष सब मनाते हैं। उनका जन्मदिन राष्ट्रीय खेल दिवस इस नाम से हर वर्ष सब मनाते हैं।
तस्य निधनं तीन दिसंबर उन्नीस सौ उनासी तमे वर्षे दिल्ली नगरे अभवत्। उनकी मृत्यु तीन दिसंबर उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में दिल्ली नगर में हुई। ध्यानचंदस्य देशभक्ति अस्माभिः अनुकरणीया अस्ति। ध्यानचंद की देशभक्ति हमारे द्वारा अनुकरण के योग्य है। स कथयति स्म, वह कहते थे, यत् कि वयम देशाय किम यच्छाम इति चिंतनीयम। हम देश को क्या देते हैं यह सोचने के योग्य है। न तो देश अस्मभ्यम किम प्रयच्छति, ना कि देश हमें क्या देता है यह सोचने योग्य है। अर्थात हमें देश को देना है, ना कि हम देश से इच्छा करें कि देश हमें दे। तो यह उनका, उनकी सोच थी। तो उनकी सोच को हमें अपने ध्यान में रखना चाहिए और उनका अनुकरण करना चाहिए। अब हम इसमें देखते हैं कौन से पद परिचय आए हैं। तो सबसे पहले इसमें भी हम देखेंगे कि अव्यय कौन कौन से है। तो देखिए, तदा अव्यय आया है, अत आया है, इति आया है, एव है, प्रति है, कृते है, इति है, स्म है, न है, तू है, इस तरह से कई अव्यय आए हैं। अब इसमें हम देखते हैं कि संधि छेद कौन कौन से आए हैं। सबसे पहले संधि छेद देख लेते हैं। एक तो है एवंच। एवंच में देखो एवं प्लस च, सामने च वर्ग का च है, इसलिए म को क्या हो जाएगा, स्वर्ग का अंतिम वर्ण। अंतिम वर्ण होता है न्य, इसलिए यहां पर क्या होगा, न्य, एवंच बन गया। और देखो और कोई आई है क्या संधि, और कोई संधि दिखाई नहीं पड़ रही। तो आगे चलते हैं, आगे देख लेते हैं और क्या-क्या हमें इसमें प्रत्यय दिखाई दे रहे हैं, वो कर लेते हैं। प्रत्यय में देखते हैं जैसे पराजितवान, क्तवतु प्रत्यय अभी हमने किया। और देखें दृष्टवा, क्तवा प्रत्यय है दृष्टवा में। सर्वोपरि में भी संधि है, सर्व प्लस उपरी, गुण संधि हो गई ना, अ और उ को मिलाकर ओ हो गया है, इसलिए ये सर्वोपरि बन गया है। और देखते हैं प्रत्यय और कौन-कौन से आए हैं।
अनुकरणीय, इसमें अनियर प्रत्यय है, चाहिए अर्थ में प्रयोग किया जाता है। अनुक्री, अनु उपसर्ग है, क्री धातु है, अनियर प्रत्यय है। चिंतनीयम, इसमें भी अनियर प्रत्यय है। ये स्त्रीलिंग है, ये नपुंसकलिंग है। चिंत को ही अनियर प्रत्यय लगा है। तो ये हो गए हमारे प्रत्यय। अब इसमें कुछ ऐसे शब्द आए हैं जिन शब्दों की वजह से वो विभक्ति आई है, उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले है इसमें प्रति। प्रति के योग में होती है द्वितीय विभक्ति, उपपद विभक्ति कहते हैं। जब भी प्रति आएगा तो उसके योग में आएगी द्वितीय विभक्ति, इसलिए तम में क्या लगी है? द्वितीय। किसके योग में होता है ये? प्रति के योग में। इसी तरह से कृत्य के योग में होती है षष्ठी विभक्ति। के लिए अर्थ में कृत्य होता है और इसके अर्थ में आ, इसके योग में लगती है षष्ठी विभक्ति कृत्य के लिए। देखो ये भी कृत्य है, इसलिए भारतस्य में भी षष्ठी आई है। आगे चलते हैं। इसके अतिरिक्त यच्छ अर्थात दा धातु के योग में क्या आ जाती है? चतुर्थी। जिसको कुछ दिया जाता है, जिसको दिया जाता है उसमें आएगी चतुर्थी। दा के योग में अर्थात यच के योग में दा बनती है यच, देने के लिए जिसको दिया जाएगा वहां चतुर्थी आएगी। जैसे अस्मभ्यम में भी चतुर्थी है, प्रयच्छति आया ना, इसलिए अस्मभ्यम में भी चतुर्थी आई है। इस तरह से हम प्रति के लिए द्वितीया, कृत्य के लिए षष्ठी और दा के लिए चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। अब हम देखते हैं इसमें विशेषण विशेष्य कौन से आए हैं। देखिए, जैसे जर्मन शासक हिटलर, हिटलर जर्मन शासक थे, ये उनकी विशेषता थी। जर्मन शासक विशेषण, हिटलर विशेष्य। देशभक्त ध्यानचंद, देशभक्त विशेषण, ध्यानचंद विशेष्य। और देख लेते हैं, प्रसिद्धा हॉकी क्रीड़का, प्रसिद्धा विशेषण, हॉकी क्रीड़का विशेष्य। और देखिए इसमें कुछ और बता देती हूँ जो इस तरह के आए हैं, जैसे समृतौ। अब ये मति शब्द जैसे चलता है, मतौ सप्तमी होती है ना, सप्तमी एक वचन होती है, तो ये समृतौ भी क्या है? सप्तमी एक वचन। अस्मा भी तृतीया एक वचन।
अस्मभ्यम बता ही दिया, चतुर्थी बहुवचन है। नामना, ये भी तृतीया एक वचन, नामना। इस तरह से देश विदेशस्य षष्ठी एक वचन। इन सब चीजों का ध्यान रखते हुए आप सभी पदों का परिचय बता सकते हैं। अगर फिर भी कहीं कठिनाई आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, क्योंकि यहीं पर ही पाठ की समाप्ति है। धन्यवाद।